खाए ना लेके खा ले।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और मैं सपना आप सबका स्वागत करती हूं मैं अपने चैनल sapna ki chhotisiduniya में। तो आज का दिन है VAT Savitri Puja, जो कि हर महिलाएं ज़रूर मनाती हैं। साल भर का पर्व ये आता है, साल भर में आता है, जो कि बहुत ही खुशी के साथ अच्छे से मनाया जाता है। पूरा solah singar करके मनाया जाता है, पति के लिए मनाया जाता है। तो सभी पत्नियां अपने अपने पति के लिए ये पर्व मनाती हैं। और ये रात में मैंने ना और मेहंदी लगाया है और ये सुबह में लगाया, जो कि कम फीका लग रहा है। अभी सुबह में लगाया 1 घंटा पहले और छोड़ा दिया है खाना बनाते वक्त। और ये रात में लगा कर सो गई थी, क्योंकि एक साथ नहीं लग पाता है दोनों हाथ से। तो अभी हम फटाफट यहाँ पर सुबह का खाना बना रहे हैं, जल्दी से खाना बना रहे हैं क्योंकि तैयारी करनी है मुझे ज़ोरों शोरों से। भाई तैयार भी होनी है, दिन भर इसी में लगने वाला है। पर्व हो तो कट जाता है समय ऐसे कि पता भी नहीं चलता है। तो अभी यहाँ पर आलू बैंगन की सब्ज़ी बना दे रहे हैं, टमाटर वगैरह सभी मसाले डाल दिए हैं और चावल चढ़ा दिया है। तो सिंपल सा खाना ही बना देंगे। और अकेले रहो तो पर्व त्यौहार में ना बहुत सारे काम हो जाते हैं, तो इसी तरह मैं निपटाती हूँ। सबसे पहले खाना पीना का व्यवस्था इन लोगों का कर देती हूँ, नहीं तो फिर पूजा में बैठी रहूँगी और टेंशन रहेगा खाने की। तो इसीलिए सबसे पहले मैंने क्या किया है कि खाना दाना बना दिया। और इतनी सुबह से अंधड़ चल रही थी ना कि बता नहीं सकती।
हवा देने का।
सुबह में झाड़ू देने के बाद भी कहाँ कहाँ से छप्पर से करकट के ऊपर से सब उड़ आड़ के ना सब इधर उधर बिखर गया।
बाप रे बाप।
और हस्बैंड जी के देखिए बाहर गए थे सामान लाने, आँख में भी धूल धूल हो गया है, मतलब धूल पड़ गया था, तो निकालने में लगे हुए हैं। और कल के कपड़े हैं जो कि सूख गए हैं, तो इसे क्या कर रही हूँ कि सबसे पहले तो इसे फोल्ड करके हटा देते हैं, नहीं तो इधर उधर फैला रहेगा तो अच्छा नहीं रहता, लगता ही नहीं, मन नहीं भरता है इधर उधर कपड़े बिखरा रहे तो। सबसे पहले तो ये सारे कपड़े को अपनी अपनी जगह पर रखते हैं और इसके बाद ही सारे काम और निपटाएंगे। आज घर उर पोछेंगे नहीं, लेकिन फिर भी सोचा तो था कुछ और, लेकिन होता है कुछ और। तो चलिए आज बाहर का एरिया भी बहुत गंदा हो गया है, तो सबको साफ़ भी करना है, इसके बाद भी पूजा पाठ करेंगी। धूल धूल हो गया है सब जगह, इतना अंधड़ चला ना कि जहाँ तहाँ से पॉलीथीन हुआ, कुछ हुआ, गंदगी हुआ, सब आकर एकदम घर भर गया है। तो फिर से झाड़ू देना पड़ेगा घर में भी। सभी जितने भी कपड़े हैं सभी को फोल्ड करने के बाद गोदरेज में सीधे पैक करके रख देते हैं। आज के दिन 16 श्रृंगार महिलाएं करती हैं, तो मैंने भी सभी श्रृंगार जितने भी हैं सब निकाल कर रख दिए हैं। बाकी बचा मुझे श्रृंगार करना। स्नान करने जा रहे हैं, स्नान करने के बाद पूरा श्रृंगार करेंगे। और यही हमारी साड़ी श्रृंगार है। और घर का साफ़ सफाई हमारी हो चुकी है। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर भी मैंने धो दिया है अच्छे से। खाना पीना इन लोगों को खिलाने के बाद बर्तन वगैरह मांजे, सब घर साफ़ सफाई किया फिर से। इसके बाद बहुत सारे काम हो जाते हैं जब फास्टिंग करते रहो। सोचा था कि कम में निपट जाएंगे, लेकिन होता नहीं है वैसे। तो सभी को साफ़ सफाई करते करते ना टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था। सबको खिलाने पिलाने, सब बर्तन साफ़ किया, घर साफ़ किया, स्नान किया। इसके बाद हम तैयारी में लगेंगे। अब मुझे बस तैयार ही होना है। तो ये साड़ी है जो कि आप देख सकते हैं कैसा लग रहा है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये जो चुनरी है हमारा शादी का ये जोड़ा है और इसे पूजा के टाइम ओढ़कर ही हम इसको ले लेंगे और इसके बाद पूजा करेंगे। और यही हमारी शादी का जो चुनरी है जो मिलता है हमें, क्या इसे कहते हैं अभी याद नहीं आ रहा है, जोड़ा कहते हैं या फिर क्या कहते हैं। तो यही था हम मुझे मिला था उस टाइम। ये बहुत फेमस था, बहुत फेमस था, बहुत मतलब ये उस टाइम का महंगी वाली चुनरी थी, बहुत अच्छी लगती थी एकदम। देवी माता के पास ऐसी चुनरी चढ़ती है तो बहुत अच्छा लगता था। अब तो नए नए डिज़ाइन आ गए हैं। तो चलिए अभी रखते हैं इसे, पूजा के टाइम इसे लेंगे। और बताइएगा आप लोग की साड़ी कैसी लग रही है। थोड़ा सा मैंने सोचा कि इस बार ना थोड़ा सा डिफरेंट कलर, डिफरेंट साड़ी लिया जाए, इसलिए हमने ऐसा पसंद किया है साड़ी को। थोड़ा चकाचक जैसा लग रहा है ना, थोड़ा सा रेड ज़्यादा लग रहा है। और ये डेली यूज़ में तो नहीं कर सकते, लेकिन पर्व त्यौहार में इसे पहनेंगे। कहीं शादी विवाह में जाना हो तो पहनने में काम आएगा, पार्टी वगैरह में भी काम आ जाएगा।
तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो इसे ले लेते हैं। डेली तो नहीं यूज़ होगा, लेकिन कभी-कभी तो यूज़ कर ही सकते हैं, शादी विवाह में पहन सकते हैं इसे। तो इसलिए हमने थोड़ा सा डिफरेंट ट्राई करने की कोशिश किया है इस बार। ऐसी साड़ी मैंने कभी कभी नहीं ली है। सिंपल सा साड़ी मैं ख़रीदती हूँ, हल्की वाली। ये भी हल्की है, थोड़ा सा सिल्क जैसा लग रहा है मुझे, और हल्की तो है पर थोड़ा सा ना ये सिल्क है तो थोड़ा सा शरीर में ना लगता है, जैसे कि खरखर जैसा लगता है, मुलायम उतनी ज़्यादा नहीं है। लेकिन तो सोचा कि चलो पर्व त्यौहार में काम आता है, ऐसी साड़ियाँ अच्छा लगता है देखने में। थोड़ा सा लुक मैंने चेंज किया है और साड़ी का थोड़ा सा डिफरेंट साड़ी लिया है हमने। तो आप लोग बताइएगा मुझ पर जच रही है या नहीं। तो अभी तो फ़िलहाल मैं अभी बालों को सेट कर रही हूँ और बाल मैं उतने ज़्यादा इसे लंबा नहीं खींचेंगे, थोड़ा सा शॉर्ट में ही मैंने यहाँ पर फेटा लगा लिया है इस तरह से नॉर्मली, और उसी पर मैं अपनी सारे फूलों को लगा लूँगी, ये गजरे को लगा दूँगी जो कि आर्टिफिशियल हमने लिया था, ख़रीदा है। और ये भी फूल हमने ये प्लास्टिक के ही हैं, <laughs> आर्टिफिशियल ही है, इसे भी हम लगा लेंगे। तो ये मैंने ख़रीद कर लेकर आया था, थोड़ा सा लुक इसका अच्छा लगा मुझे देखने में। थोड़ा सा इधर से देख रही हूँ कि कहाँ पर बीच में पड़ेगा, वहीं पर लगाना है मुझे। इस तरह से एडजस्ट करके मैंने लगाया है फेटा भी। वैसे फेटा समय रहता तो उस तरह से भी मैं लगा लेती जैसे लगता है, लेकिन ये शॉर्टकट में मैंने फेटा लगाया है, बालों को बनाया है। तो चलिए सभी और आज के दिन सभी श्रृंगार नई नई ही होती है, तो बिंदी सारी चीज़ें नई नई चीज़ें ही पहना जाता है। और ये सिंदूरदानी जो है ये पीतल का है, हमारा सिंदूर का किया कि यहाँ से मुझे दान मिला था। और इधर से जो सिंदूरदानी मिला था ससुराल तरफ से, वो लकड़ी का था बना हुआ जो रहता है, वो टूट फूट गया बहुत पहले ही, तो अभी इसका उपयोग हम करेंगे। हो गई हूँ अच्छे से तैयार, लुक थोड़ा दिखाती हूँ आपको। solah singar तो हमने कर लिया है, तो चलिए अब काम भी हो जाए थोड़ा। अभी मुझे पूजा का सामान व्यवस्थित करनी है। सभी पूजा वाले जितने भी हैं सभी को मुझे, जितनी भी फल लाई थी मंगाई थी, सभी को मुझे क्या करनी है, धोनी है, पूजा वाले थाल सेट करनी है, थाली तैयार करनी है, पूजा की रंगोली भी लगानी है। तो सब अभी बहुत सारे काम पड़े हुए हैं। अभी तो 1 घंटा लगेगा मुझे व्यवस्थित करने में सारी चीज़ों को। तो अभी तो पूजा रूम में आई हूँ, स्नान करने के बाद। तो अभी मैं सारे पहले तो थोड़ा सा क्लीन करूँगी और इसके बाद ही जितने भी पीतल वाले मुझे थाली परात है सभी को अच्छे से धो दिया है। धोने के बाद अब उसी में मैं फल को धो लूँगी। और बाकी खरीदारी तो मैंने कल ही कर ली थी, लेकिन ये जो फल है मैं नहीं लाई थी क्योंकि कल का रखा रखा ना फिर ख़राब हो जाता है, तो इसलिए ताज़ी ताज़ी हमने मंगाया था बच्चों से आज ही सुबह में। और यहाँ पर जितने भी फल है अच्छे से धो लेते हैं। फल में 5 फल मंगाए थे, लेकिन एक नारियल नहीं मिला और एक गगरा नींबू जो होता है बड़ी वाली वो नहीं मिला। ये जो नींबू जैसा दिख रहा है ना, गगरा नींबू जैसा, वो है खरबूजा, जो कि अच्छा लगता है ये भी खाने में, थोड़ा चीनी जैसा लगता है। तो यही मिला तो यही ले आए हैं बच्चे। और आम ले आए थे, सेब ले आए थे, केला और साथ में ये था लीची था, तो यही सारी चीज़ें ले आए थे, लेकिन 2 चीज़ नहीं मिली। तो कोई बात ना, जो भी आया है घर में उसी से हम पूजा पाठ करेंगे अच्छे से। और सारे फलों को हमने धोकर रख लिए हैं। और फिर एक थाल तो मेरा हो गया फलों से, और फिर हम इस थाल में हम जितने भी पूजा वाले सामान हैं, अगरबत्ती हुआ, रोली हुआ, ये सारे चीज़ें। और फिर मैं ले आई हूँ पंखा और solah singar जो चढ़ता है, जो सिंगार चढ़ता है वो भी हमने ले लिया है। और ये कपड़ा मैंने लिया है चढ़ाने के, चुनरी के जगह पर नई कपड़ा ही हम भगवान जी को चढ़ाएंगे। और यहाँ पर दीपक वगैरह सभी लगा लेते हैं, सभी तैयारी कर लेते हैं। पूजा पाठ वाली थाली तो हमने तैयार कर लिया है। अब आ गए हैं रंगोली लगा दूंगी यहाँ पर। और सोच रही थी कि इसी गमले में वट वृक्ष हम यहाँ पर लगा देंगे। और ये देखिए हमारा वट जो वृक्ष है जो भी आ गया है, ये कल ही हमने मंगाया था क्योंकि आज के दिन ना ये टूटता नहीं है। इनको अभी स्नान करने के लिए बोली हूँ तो अभी मोबाइल पर ही लगे हुए हैं। तो अभी देखिए वट वृक्ष सीधा एकदम अच्छे से मैंने लगा दिए हैं। अब मैं रंगोली लगा दूंगी, थोड़ा सा गमले के अगल बगल रंगोली थोड़ा सा अच्छा लगेगा देखने में भी।
अब करूँगी पूजा स्टार्ट। तो अभी सारे सामान जितने भी हमने रख लिया है, गंगा जल, थाली, प्रसादी और सारा चीज़, फूल वगैरह अभी तोड़ना बाकी था तो हस्बैंड जी ने तोड़ के ले आए हैं। और यहाँ पर जितने भी पत्ते हैं वट वृक्ष के, सभी में हम रोली सिंदूर लगा देंगे, फूल भी हम चढ़ा देंगे। और जितने भी पत्ते पत्ते हैं सभी में मैं रोली और सिंदूर लगा दूँगी। और इसके बाद ये हो जाती है हमारी ये चुनरी, जो कि हमने नए कपड़ा है उसी को मैं ओढ़ा दी हूँ कपड़े के रूप में। और चुनरी नहीं, कपड़ा ही मैंने यूज़ किया है, जैसे मुझे बुझा रहा है वैसे कर रही हूँ। वट वृक्ष और माता हमें माफ़ करेंगी, जितना भी बुझाता है उतना मैं अपने तरीके से पूजा पाठ कर ली हूँ। और इतनी बिज़ी थी कि चुनरी लेना भी मैं भूल गई पूजा के टाइम में। पूजा करने के बाद जब घर में जाती हूँ तब देखती हूँ कि ले रह गया ये वाला, तो नेक्स्ट टाइम अब लेंगे इसको। और कहा जाता है कि श्रृंगार में वट वृक्ष का जो पत्ता होता है उसे श्रृंगार के रूप में पहना जाता है, तो मैंने पहन लिया है, कैसे लग रही हूँ बताइएगा। और इसके बाद हो जाती है हमारी पूजा समाप्त। अब लास्ट में बचा हस्बैंड जी की सेवा सत्कार।
लाइटर बंद कर दे वहाँ का।
तो अभी हमने इनके लिए ना सोचा था कपड़े लेने के लिए, लेकिन कपड़े लिया नहीं, तो रुमाल ही गंजी ही शॉर्टकट में ले लिया। इन्होंने मना कर दिया था, नहीं तो अभी इस बार ना कपड़े सोच रही थी लेने के लिए इनकी, मैं अपनी पसंद से, तो अभी नेक्स्ट टाइम लेंगे। और यहाँ पर पंखा झलते हैं और जितने भी प्रसाद हैं वो देते हैं।
तुम गायब है दोस्त। कहाँ गए सेकंड से ना?
इनके लगवा भी लगाओ ना।
कहाँ तो खड़े अरे वो डुकुर डुकुर
खाए
खाए ना लेके खा ले, जो अब हो गई पूजा खा ले, बाकी जूठा ना कर ले, हमरा खाए ला है।
है लीजिए, हो गया। देखिए तो कितना लग रहा है।
समझते रहना, हाथ धो के लेना वहाँ पूजा भोजन से।
आप ऊपर कीजिए, आप ऊपर कीजिए ना ऊपर अपना।
हाँ
हाँ देखिए फोटो लीजिए हम दोनों का।
का नहीं का एकदम फोटो ये नहीं आ रहा क्लियर।
साफ कीजिए।
ठंडा ठंडा पानी हो ना ले लो।
पी ले अब जा ले प्यास पर। हाय।
पूजा करते करते ना शाम के 4 बज गए थे और प्यास इतनी ज़्यादा एकदम कंठ सूख रहा था ना। एक दिन पहले मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी और आज इतना ज़्यादा एकदम प्यास लगी हुई थी, एकदम बर्दाश्त से बाहर। जल्दी जल्दी काम ख़त्म किया, एक गिलास पहले पानी मंगवाई हर्ष से और पिया है पहले पानी, इसके बाद फिर फलों का नाश्ता वगैरह किया है। बस फल खाया जाता है हमारे यहाँ, तो फल हम खाएंगे, कल सुबह ही हम अनाज वगैरह ग्रहण करेंगे। और अब जितने भी श्रृंगार हैं जो भारी भारी लदी हुई है सभी को निकालते हैं और हल्की हल्की पहन लेते हैं। और वीडियो को भी हम एंडिंग यहीं पर कर देते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते जाइएगा। Bye bye, good day.